आपके चेहरे पे 10 साल पुरानी भी झाइयाँ है ना, अगर आपने ये वाला जेल अपने चेहरे पे लगा लिया तो आपकी झाइयाँ पूरी तरीके से खत्म हो जाएंगी। आपका चेहरा ऐसे ग्लो करेगा, सभी लोग आपसे पूछेंगे कि कुछ टाइम पहले तो आपके चेहरे पे बहुत ज्यादा झाइयाँ थी, आपके चेहरे पे बहुत ज्यादा काले दाग धब्बे थे, लेकिन अभी आपका चेहरा बहुत ज्यादा चिकना हो गया। ऐसा आपने क्या लगाया? तब आप बताना ये वाली रेमेडी आपने अपने हाथों से बना के अपने चेहरे पे लगाई थी, इसी वजह से जो आपकी झाइयाँ पूरी तरीके से खत्म हो गई। हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप सब लोग मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे और एकदम ठीक होंगे। जैसे ही गर्मी आती है तो बहुत सारी दिक्कतें भी साथ में लेके आती है। हमारी स्किन पे इतनी ज़्यादा समस्याएं हो जाती हैं कि हमें ये समझ में नहीं आता कि किससे हम अपना स्किन केयर करें, सही स्किन केयर हमारे लिए क्या है। चेहरे पे बहुत ज़्यादा झाइयाँ अगर आपके पे हैं और जैसे ही गर्मी आती है तो झाइयाँ आपकी और ज़्यादा बढ़ने लगती हैं, तो इस समय पे आपको ये समझ में नहीं आता कि कौन सी चीज़ हम सुबह अपने चेहरे पे लगाएं और नाइट में हम किस तरीके से अपना स्किन केयर करें। आपके चेहरे पे एक्ने की प्रॉब्लम बढ़ जाती है, हर दिन आपके चेहरे पे पिंपल्स निकलना शुरू हो जाते हैं, आपकी स्किन पे बहुत ज़्यादा ऑयल बनना शुरू हो जाता है, आपका जो कलर है ये बहुत ज़्यादा डार्क हो जाता है। जरा सा आप धूप में निकलते हो तो हाथों पे, पैरों पे, मतलब जो भी आपका खुला हुआ एरिया होता है उस पे आपको बहुत ज़्यादा टेनिंग हो जाती है, यानी कि जो आपकी स्किन है बहुत ज़्यादा डार्क हो जाती है। तो आज मैं आप सभी के साथ एक ऐसी होम रेमेडी शेयर करने जा रही हूँ, आप इसे बोल सकते हो एक ऐसी नाइट क्रीम आपको बताने जा रही हूँ। ये नाइट क्रीम आप खुद अपने हाथों से अपने घर पे बनाओगे। बनाने के बाद जब आप नाइट में सोने के लिए जाते हो उस समय पे आपको थोड़ी सी नाइट क्रीम निकालनी है और अपने पूरे चेहरे पे हल्के हल्के हाथों से सर्कुलर मोशन में मसाज करके कम से कम 2 से 3 मिनट के लिए और आपको सो जाना है। जब आप सुबह उठोगे, अपने चेहरे को देखोगे तो चेहरा देखकर आपको बहुत ज़्यादा हैरानी होगी, क्योंकि आपके चेहरे पे बहुत ही अच्छा ग्लो आ चुका होगा। और जो आपके चेहरे पे ये प्रॉब्लम्स हैं, जैसे कि झाइयाँ हैं, एक्ने हैं, दाने निकलते हैं, आपका जो स्किन कलर है वो बहुत ज़्यादा डार्क हो गया है, ये धीरे धीरे करके लाइट होने लगेंगे। तो आज की नाइट क्रीम बनाने के लिए आपको सबसे पहले ज़रूरत पड़ेगी कपूर की। ये मेरे पास में कपूर है और ये आपको किसी भी जिससे आप अपना राशन लेके आते हो वहाँ से आपको आराम से मिल जाएगी, या फिर आप पूजा पाठ का जहाँ से भी सामान लेके आते हो वहाँ से आपको कपूर बहुत ही आसानी से मिल जाएगा। अब देखिए मेरे पास में ये कपूर है, कपूर के छोटे छोटे टुकड़े हैं इस इसके अंदर, और ये वही कपूर है जिसे हम पूजा के लिए यूज करते हैं, पूजा वाला कपूर है मतलब ये, ठीक है ना। और ये है भीमसेनी कपूर, ठीक है ना, ये देखिए ये भीमसेनी कपूर है। तो आपको लेना है कपूर। अब जो ये कपूर है आप देखिए कितने दिन के लिए ये क्रीम बना के रखना चाहते हो उस हिसाब से आपको इसकी क्वांटिटी लेनी है। तो मैंने करीबन इतना कपूर लिया है, ये जो टुकड़ा आप देख रहे हो ना, इतना कपूर मैंने लिया है, तो मतलब पाउडर मैंने तैयार कर लिया है। ये देखिए ये पाउडर है इतने कपूर का। और देखिए सबसे अच्छी बात ये, कपूर बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होता है तो इसका पाउडर ना बहुत ही जल्दी से बन भी जाता है, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। जरा सा आप इसमें डालोगे और जरा सा ऐसे करोगे ना तो वैसे ही इसका पाउडर बन जाएगा। इसे आपको किसी भी खाली कंटेनर में स्टोर करके रख लेना है, लेकिन आपको ध्यान रखना है इसे आग से दूर रखना है।
दूसरा ये है, जिस कंटेनर के अंदर आप इसे स्टोर कर रहे हो वो गीला नहीं होना चाहिए और उसके अंदर किसी भी चीज़ की महक नहीं होनी चाहिए, ठीक है ना। तो एकदम साफ सुथरा बाउल आपको लेना है। लेने के बाद अब आपको सेकंड इंग्रेडिएंट जो लेना है वो आपको लेना है coconut oil. देखिए मैं आपको क्लियर कर देती हूँ, अगर आपके पास में वर्जिन coconut oil है, यानी कि जो कच्ची गिरी हो, होती है उसका ऑयल निकाला जाता है और उसे हम बोलते हैं वर्जिन coconut oil, जो हमारी स्किन के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। अगर आपको नहीं भी मिले, आपके पास में ये वाला coconut oil है तो आप ये वाला coconut oil भी ले सकते हो, ठीक है ना। अगर वो नहीं है तो, अगर है तो आपको उसी को लेना है। लेने के बाद अब आपको क्या करना है, इस रेमेडी को आपको बनाना है। फिर मैं आपको बताऊंगी कि इसे लगाने का सही तरीका क्या है, इसे आपको किस तरीके से लगाना है। तो देखिए जो मैंने ये पाउडर इसके अंदर डाला है ना, मैं नाइट क्रीम तैयार कर रही हूँ। मैं ये कांच का जो बाउल है इसके अंदर स्टोर करूंगी जिससे आपको अच्छे से दिखाई दे सके। तो सबसे पहले क्या करना है, आपको इस बाउल को अच्छे से साफ करना है। ये बाउल पहले से ही साफ है, लेकिन अभी मैंने यहाँ पे रखा है ना, तो मैं नहीं चाहती मतलब इसके अंदर धूल मिट्टी वगैरह कुछ भी हो जिससे हमारी स्किन पे एलर्जी वगैरह हो। तो बाउल यहाँ पे पूरी तरीके से क्लीन हो चुका है। अब आपको करना क्या है, अब आपने जो ये पाउडर तैयार किया है ना, ये देखिए ये जो पाउडर आपने कपूर का पाउडर तैयार किया है ना, इसे लेके आपको इस बाउल के अंदर डाल देना है, ठीक है ना। तो मैं इसे डाल देती हूँ, आपको बहुत ही अच्छे से समझा रही हूँ। इसी तरीके से आपको अपनी झाइयों को ठीक करना है। तो देखिए इसको मैंने इसके अंदर डाल दिया। डालने के बाद अब आपको क्या करना है मैं आपको ये भी बता देती हूँ। ये coconut oil, अब आप लोग कहोगे कि आप हमसे बोल रहे हो कि आपको वर्जिन coconut oil लेना है, लेकिन आपने तो ये वाला ऑयल लिया है। आप ही की तरह मेरा भी वर्जिन coconut oil खत्म हो गया है। अभी मैं मार्केट जाऊंगी तब मैं लेके आऊंगी। मैं यहाँ पे इसी ऑयल को यहाँ पे डाल देती हूँ। आपको ऑयल कितना लेना है, आपको ऑयल बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, आपको इसका थिक पेस्ट बनाना है। तो देखिए मैंने यहाँ पे ऑयल डाल दिया है। अब आप इसके अंदर डाल सकते हो थोड़ा सा एलोवेरा, अगर आपकी स्किन को सूट करता है, नहीं करता तो आपको डालने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। ये मेरे स्किन को सूट करता है तो इसलिए मैं यहाँ पे डाल रही हूँ। तो थोड़ा सा ही डालूंगी, मैं भी बहुत ज़्यादा नहीं डालूंगी। ये देखिए डालने के बाद अब आपको क्या करना है, इन दोनों ही चीज़ों को आपको अच्छे से मिक्स करना है। तो मैंने यहाँ पे इन दोनों ही चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर दिया, बहुत ही जल्दी से मिक्स भी हो गया। अब आपकी जो नाइट क्रीम है ये बनके तैयार हो चुकी है। ये आपकी झाइयों को ठीक करने में एक रामबाण की तरह काम करेगी, आपकी झाइयों को बहुत ही जल्दी से ठीक करेगी और आपके चेहरे को पहला जैसा ग्लोइंग बनाने में ये आपकी काफी ज्यादा हेल्प करेगी। इसे जो लगाने का तरीका है, जब आप नाइट में सोने के लिए जाते हो ना, सबसे पहले तो आपको अपने पूरे चेहरे को क्लीन कर लेना है, साफ कर लेना है। चेहरा साफ करने के बाद जो मैंने आपको बताया था, एक मुलेठी पाउडर का मैंने पैक बताया था जो कि झाइयों को ठीक करने के लिए बहुत ज़्यादा असरदार है। अगर आपने वीडियो नहीं देखी है तो मैं आपको दोबारा समझा देती हूँ, और वीडियो को आप प्रॉपर तरीके से देखना चाहते हो, अच्छे से समझना चाहते हो तो लिंक आपको मिल जाएगा नीचे डिस्क्रिप्शन में, तो वहां पर जाके आप देख सकते हो। तो आपको लेनी है मुलेठी पाउडर। मुलेठी पाउडर आप किसी भी ब्रांड की ले सकते हो, ठीक है, जो भी आपके घर में अवेलेबल है, जो आपके पास में है, आप वो भी ले सकते हो। तो एक चम्मच भर के आपको लेना है मुलेठी पाउडर। मुलेठी पाउडर के अंदर या तो आप दूध डाल दीजिए अगर आपकी स्किन को सूट करता है, दही डाल दीजिए आपकी स्किन को सूट करता है, गुलाब जल भी डाल सकते हो अगर आपकी स्किन को सूट करता है।
अगर इन तीनों में से कुछ भी आपकी स्किन को सूट नहीं करता है तो सादे पानी के साथ उसे अच्छे से मिला के उसका घोल बना के उसका पैक तैयार करके अपने पूरे चेहरे पे आपको लेप बनाना है, लेप लगाना है। मतलब लेप लगा के आप इसे 10 से 15 मिनट के लिए छोड़ दीजिए। 10 से 15 मिनट के बाद आपको नॉर्मल या फिर ठंडे पानी से अपने पूरे चेहरे को क्लीन कर लेना है, साफ कर लेना है। उसके बाद आपको लगानी है ये नाइट क्रीम। इसे लगाने के बाद आपको कोई भी दूसरी क्रीम अपने चेहरे पे नहीं लगानी है। इसे लगाने के बाद आपको अपना चेहरा नहीं धोना है। इसे लगाने के बाद आपको कोई भी पैक इसके बाद नहीं लगाना है। इसे लगाने के बाद आपको कोई भी मेकअप नहीं करना है। मतलब नाइट में सबसे लास्ट में आपको इसी क्रीम को अपने चेहरे पे लगाना है, ठीक है ना। तो क्रीम को आपको किस तरीके से लगाना है, हल्का हल्का इस तरीके से आप डॉट डॉट कर लीजिए। डॉट डॉट करने के बाद अब आपको क्या करना है, आपको अपने पूरे चेहरे पे, सॉरी, डॉट डॉट करने के बाद अब आपको क्या करना है, पूरे चेहरे पे आपको सर्कुलर मोशन में हल्के हल्के हाथों से अपने पूरे चेहरे की आपको मसाज करनी है। ये मसाज आपको तब तक करनी है जब तक जो आपने ये जेल तैयार किया है, जो आपने ये डीआईवाई क्रीम तैयार की है, पूरी तरीके से आपकी स्किन के अंदर तक एब्जॉर्ब नहीं हो जाती, तब तक आपको ये मसाज करते रहना है। मसाज करने में आपको बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। मसाज करने में आपको 2 से 3 मिनट लगेंगे और हल्के हल्के हाथों से आपको मसाज करनी है। जैसे ही आपको लगे कि आपकी मसाज कंप्लीट हो चुकी है, हो जाना है। सोने के बाद जब आप सुबह सो के उठोगे, आपको नॉर्मल पानी से अपने पूरे चेहरे को साफ कर लेना है। आप चाहो तो आप फेस वॉश भी लगा सकते हो। अगर आपको इसी तरीके से डायरेक्ट मतलब पानी से ही अपने चेहरे को धोना है तो पानी से भी धो सकते हो। धोने के बाद अब आपको अपने चेहरे पे सनस्क्रीन लगानी है। अगर सनस्क्रीन आप नहीं लगाओगे तो समझ लीजिए जो आपका स्किन केयर है ना वो अधूरा है। जो भी पैक आपने लगाया है वो ठीक से काम नहीं करेगा। जो भी महँगी क्रीम आपने अपने चेहरे पे लगाई है उसका भी असर आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो भाई सनस्क्रीन लगाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आप लोग बहुत सारे कमेंट्स करते हो कि मैम कौन सी सनस्क्रीन हम लगाएं, हमें समझ में नहीं आता आप कौन सी लगाते हो। तो मैंने आपको पहले भी बताया था, मैं काफ़ी टाइम से गुड वाइब्स की सनस्क्रीन यूज़ कर रही हूँ क्योंकि उसका रिजल्ट मेरे लिए अच्छा रहा और मेरी स्किन को सूट भी करती है, तो इसलिए मैं उसे लगाती हूँ। आपको वही सनस्क्रीन लगानी है जो आपकी स्किन को सूट करती है। और भी बहुत अच्छे अच्छे ब्रांड है, लेकिन उनकी जो सनस्क्रीन होती है, बहुत सारी ब्रांड ऐसी है उनकी मतलब सनस्क्रीन मेरे चेहरे को सूट नहीं करती। जैसे मैं लगाती हूँ मेरे चेहरे पे दाने निकलना शुरू हो जाते हैं। तो आपको वही सनस्क्रीन लेनी है, वही लगानी है जो आपकी स्किन को सूट करे, ठीक है ना। तो इस तरीके से अगर आप अपना स्किन केयर करोगे तो भाई आपके चेहरे पे कभी भी कोई भी दिक्कत नहीं हो सकती। आपको पता है कुछ टाइम पहले मेरे यहाँ पे झाइयाँ आना शुरू हो, हो गई थी और वो अलग से ही दिखाई देती थी इस तरीके से यहाँ पे बहुत ज्यादा। अभी आप देख सकते हो आपको एकदम लाइट मतलब एक धब्बा सा नजर आ रहा होगा, बहुत ही लाइट, जो पूरी तरीके से खत्म हो गया है। बस कितना बचा है, 5% बचा है। तो मैंने इसी तरीके से अपना नेचुरल तरीके से स्किन केयर करके जो भी मेरे स्किन पे प्रॉब्लम्स होती है इन्हें मैं ठीक कर लेती हूँ। आप जितना केमिकल की तरफ भागोगे ना तो देखिए आपको केमिकल वाले जो प्रोडक्ट है ना महंगे भी मिलेंगे, सस्ते भी मिलेंगे। तो आपको क्या करना है, आपको अपने स्किन के अकॉर्डिंग अपनी स्किन की केयर करनी है, ठीक है ना। तो केमिकल वाली जो चीजें होती है, जो प्रोडक्ट होते हैं, इनसे आप थोड़ी सी दूरी बना के रखें और नेचुरल तरीके से अपना स्किन केयर करना शुरू करें, तो भाई आपके चेहरे पे कभी भी कोई भी दिक्कत नहीं हो सकती। तो ये थी मेरी आज की छोटी सी जानकारी। आपको आज की वीडियो देखकर कितनी हेल्प मिली मुझे कमेंट्स करके बताना। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करके जाना। मिलते हैं कल नई वीडियो के साथ, नए ब्लॉग के साथ।